हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका Online jk classes में। अगर हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो लाल बटन दबा के सब्सक्राइब कर लें और हमारे चैनल से जुड़ जाएं ताकि जो भी सरकारी नौकरी की नई नोटिफिकेशन आए, नई सूचनाएं आपको सबसे पहले इस चैनल पे देखने को मिलता है। जी हाँ दोस्तों, अगर RRB JE का अभी तक आप फॉर्म नहीं भरे हैं तो इस वीडियो को देखकर ही फॉर्म भरें कि इस जोन में कितना सीट अवेलेबल है और कितना वहाँ पे फॉर्म गिरा है, मैं आपको बताने जा रहा हूँ इस वीडियो में। जी हाँ दोस्तों, बने रहें हमारे चैनल पे और लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। जी हाँ दोस्तों, आपके सामने इस स्क्रीन पे दिख रहा है कितने RRB government of India ministry of railway railway requirement board. ठीक है दोस्तों, आपके सामने स्क्रीन पे दिख रहा है, सारे बोर्ड आपको दिख रहे हैं। मैं बताऊंगा किस बोर्ड में कितना अभी तक फॉर्म गिरा हुआ है, कितना फॉर्म फिलअप हुआ है, उसके हिसाब से अगर आप आरआरबी चुन चुन के अगर फॉर्म भरते हैं तो आपका सिलेक्शन होने का चांस बढ़ जाता है। ठीक है दोस्तों, आपके सामने मैं दिखा रहा हूँ जो रजिस्ट्रेशन किया गया है उसका मैंने स्क्रीनशॉट ले के रखा हुआ है, किस जोन में कितना रजिस्ट्रेशन हुआ है, आज के अपडेट आप देख लें। ठीक है दोस्तों, सामने देखिए यहाँ पे दिखा रहा है, यहाँ पे देखिए यहाँ पे नाम लिखा हुआ है अजीत कुमार और रजिस्ट्रेशन आईडी। ठीक है, उसके बाद देख लें, उसके बाद नीचे आते हैं तो यहाँ पे लिखा हुआ है यू हैव सक्सेसफुली रजिस्टर्ड, और यहाँ पे ये देखिए ये रजिस्टर्ड ये रजिस्ट्रेशन आईडी है। ठीक है दोस्तों, रजिस्ट्रेशन आईडी में आगे का पांच अंक छोड़ के जो भी डिजिट है वो रजिस्ट्रेशन आईडी है, यानी कि जो ये बंदा रजिस्टर्ड किया हुआ है वो इकतालीस उसका रजिस्ट्रेशन आईडी है टोटल ये। और अभी तक इस जोन में फॉर्म फिलअप हुआ है इकतालीस हज़ार पाँच सौ बासठ। ठीक है, आपके सामने ये दिख रहा है, देखिए इकतालीस हज़ार पाँच सौ बासठ ये जो फॉर्म, ये आपका टोटल फॉर्म है, कितना फॉर्म भरा गया है इस जोन में। ये देखिए दोस्तों किस जोन का है आपको मैं दिखा रहा हूँ, स्क्रीनशॉट मैंने लिया हुआ है, ये गोरखपुर का है दोस्तों। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है गोरखपुर रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड। ठीक है, आपके सामने मैं दिखा रहा हूँ, ये रजिस्ट्रेशन आईडी यहाँ पे लिखा हुआ है, ये अजीत अमित कुमार का है। ठीक है, देख लीजिए। बाकी आगे चलते हैं, ये गोरखपुर का है, आप स्क्रीनशॉट इसका ले लें, देख लें कितना यहाँ पे फॉर्म फिलअप हुआ है अभी तक। उसके बाद देखिए दोस्तों ये बेंगलोर का है, यहाँ पे देखिए आपके सामने आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे, ये बेंगलोर यहाँ पे लिखा हुआ है, ये बेंगलोर का है। ठीक है, यहाँ पे नाम है अतुल सिंह और रजिस्ट्रेशन आईडी लिखा हुआ है यहाँ पे। बाकी आगे देखिए इसके नीचे में दिखा रहा है कितना फॉर्म यहाँ पे फिलअप हुआ है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे टोटल फॉर्म फिल किया गया है एक लाख तैंतीस हज़ार एक लाख एक लाख तीन हज़ार तीन सौ सतासी फॉर्म टोटल यहाँ पे भरे गए हैं। ये देख लीजिए यहाँ पे एक लाख तीन हज़ार तीन सौ सतासी फॉर्म भरे गए हैं। टोटल रजिस्ट्रेशन आईडी ये, ये हो गया टोटल। ठीक है, ये आगे वाला कोड हो जाता है उस जोन का इकतीस चार जीरो।
इकतीस चार जीरो जो है कोड है वहाँ पर, वहाँ का। उसके बाद जो डिजिट है वो वहाँ पर टोटल फॉर्म भरा गया है। ठीक है, आप देख लिए। आगे चलते हैं दूसरे जोन में। देखिए आपके सामने दिख रहा है ये कोलकाता का है दोस्तों। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कोलकाता। ठीक है, बाकी आगे यहाँ पे देखिए, देखिए नाम लिखा हुआ है, कैंडिडेट नेम और इसका रजिस्ट्रेशन आईडी किरण कुमारी। ठीक है, आगे चलते हैं, यहाँ पे देखते हैं कितना फॉर्म फिल हुआ है अभी तक। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे टोटल फॉर्म फिल हुआ है एक लाख इक्कीस हज़ार छिहत्तर। ठीक है, ये कोलकाता में। जी हाँ दोस्तों, जहाँ पे जितना ज़्यादा सीट है वहाँ पे इतना उतना ही ज़्यादा फॉर्म फिल हो रहा है। अभी तक यही हमें हमने देखा कि जहाँ पे जितना ज़्यादा सीट है वहाँ पे उतना ही फॉर्म ज़्यादा डाला गया है, आवेदक उतने ही ज़्यादा हैं वहाँ पे अप्लीकेंट। ठीक है, देखिए यहाँ टोटल इसका आईडी नंबर ये है और इसमें आगे का देखिए बत्तीस बीस चार डिजिट सभी जोन का कोड है। चार नंबर छोड़ के जो भी बाकी नंबर हैं वो वहाँ का फॉर्म जितना भरा गया है अप्लीकेंट नंबर है और जितने भी टोटल फॉर्म जो भी फिल हुए हैं उसका नंबर है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे टोटल कितना है एक लाख एक लाख इक्कीस हज़ार छिहत्तर। ठीक है, देख लीजिए। आगे बढ़ते हैं, कोलकाता का हो गया, आगे चलते हैं चेन्नई। ठीक है दोस्तों, आपके सामने स्क्रीन पे दिख रहा होगा, यहाँ पे देखिए चेन्नई लिखा गया है, चेन्नई का है ये, नाम है संजू कुमारी और यहाँ पे रजिस्ट्रेशन आईडी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, कितना यहाँ पे फॉर्म डाला गया है अभी तक टोटल। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे चार डिजिट छोड़ दीजिए, थ्री वन एट जीरो छोड़ के यहाँ पे देखिए टोटल ये है, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, दो लाख दस हज़ार नौ सौ इक्यानवे, दो लाख दस हज़ार नौ सौ इक्यानवे टोटल फॉर्म यहाँ पे भरा गया है। ठीक है, यहाँ पे देखिए चार डिजिट सारे, सारे जोन में सारे जोन का कोड जो है चार डिजिट का है, चार अंक का है। शुरुआती चार अंक छोड़ के जो भी अंक है वहाँ पे फॉर्म उतना भरा गया है। आप देख लें, हर जोन का खोल के देख लें, यही रियल है। ये ओरिजिनल मैं पिक आपको दिखा रहा हूँ, जो फॉर्म फिल किया गया है उसका स्क्रीनशॉट मैंने लिया हुआ है और मैं आपको दिखा रहा हूँ। आगे चलते हैं, आगे देखिए, आगे बोर्ड है रांची। ठीक है दोस्तों, ये रांची का है, नाम है संगीता कुमारी और यहाँ पे रजिस्ट्रेशन आईडी दिया गया है। ठीक है, आगे नीचे देखते हैं कि यहाँ पे कितना फॉर्म भरा गया है।
ठीक है दोस्तों, देखिए यहाँ पे आगे का चार डिजिट छोड़ दीजिए। देखिए यहाँ पे थ्री टू सेवन ज़ीरो, ठीक है, डबल जीरो यहाँ का कोड हो गया, ठीक है, इस जोन का, या इसका ये कोड हो गया अपना, ठीक है, ये कोड हो गया इस जोन का। उसके बाद जो फॉर्म भरा गया है कहाँ पे, रांची में, ये रांची बोर्ड है, ठीक है। आगे देखते हैं कितना है, रांची बोर्ड में कितना फॉर्म गिरा है, तो पच्चीस हज़ार टोटल, देखिए पच्चीस हज़ार छः सौ सतहत्तर ही फॉर्म भरा गया है रांची बोर्ड में, ठीक है दोस्तों। आरआरबी जोन रांची में पच्चीस हज़ार छः सौ सतहत्तर ही फॉर्म भरे गए हैं अभी तक, आज का अपडेट, ठीक है। ये लास्ट है दोस्तों, ये हमारे पास जो भी इंफॉर्मेशन थी मैंने आपको बता दिया। आप अपने हिसाब से अपना आरआरबी जोन चुन लें और उसके बाद अपना फॉर्म को फिलअप करें, ठीक है दोस्तों। चुनने से पहले इस वीडियो को ज़रूर देखें, अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। जो भी इस चैनल पे आपको देखने को मिलेगा वो रियल हंड्रेड परसेंट सत्य मिलेगा, ठीक है दोस्तों, कोई फेक नहीं है, ओरिजिनल है, आप देख लें। जो भी फॉर्म भरा गया उसका स्क्रीनशॉट मैंने लेकर रखा हुआ है। कोलकाता का है, चार जोन का है, रांची का है, चेन्नई का है, कोलकाता का है, बेंगलोर का है, गोरखपुर का है, ठीक है। बाकी ये आरआरबी का होम साइट है, ठीक है दोस्तों। इसी के साथ मैं चलता हूँ, फिर मिलेंगे नए वीडियो में नए न्यूज़ के साथ।